नमस्ते, मैं CA Navin Kriplani, practising chartered accountant since last 14 years. पूरे महाराष्ट्र रीजन में हम लोग Subsidies और फाइनेंशियल कंसल्टेंसी के लिए काम करते हैं। आज का हमारा विषय है Government Subsidies इंसेंटिव्स। बहुत कॉमन सवाल है, क्या subsidy मिलती है? Government Subsidy और इंसेंटिव में क्या डिफरेंस है? MSME units को subsidy की जरूरत क्यों है? अप्लाई कब करना चाहिए? और सबसे ज्यादा जरूरी, Subsidies की एप्लीकेशन रिजेक्ट क्यों होती है? ये सभी विषय आज हम डिस्कस करने वाले हैं। पहला सवाल लेते हैं, Government Subsidy और इंसेंटिव में क्या डिफरेंस है? Subsidy नॉर्मली कैश फॉर्म में आती है, इंसेंटिव जो है that is in the form of refund of taxes और एग्जम्पशन इन पेइंग टैक्सेस। आपको टैक्स पे करना ही नहीं है, या फिर जो आपने टैक्सेस पे किए हैं उसका आपको रिफंड मिलता है। एग्जाम्पल के तौर पर कॉमन मैन की अगर बात करें तो वहां पे आपको सिलेंडर, गैस सिलेंडर जो परचेस करते हैं मंथली, जो भी सिलेंडर परचेस किया जाता है उसको पूरी पेमेंट की जाती है और जो subsidy आनी है वो आपके अकाउंट में Direct जमा हो जाती है, direct benefit transfer. This is this is also a subsidy. एक इंडस्ट्रियल यूनिट की अगर बात करें तो बहुत सारी जगह पे उनको Machinery परचेस करने पे गवर्नमेंट Direct कैश Subsidy दे देती है, सो that is subsidy. पर अगर उसी यूनिट को, इंडस्ट्रियल यूनिट को टैक्स पूरा पे करना पड़ता है और फिर उसके बाद गवर्नमेंट उसको रिफंड देती है, that will be called as incentive. तो subsidy जो नॉर्मल कैश फॉर्म में आ जाती है, इंसेंटिव जो आपको या तो Tax Exemption, Exemption के फॉर्म में मिलता है या टैक्स रिफंड के फॉर्म में मिलता है। दोस्तों, दूसरा सवाल, क्या subsidy मिलती है? एक बहुत ही कॉमन सोच है कि Government Subsidies मिलती नहीं है, यह सिर्फ थ्योरेटिकल बातें हैं, पेपर पे होता है। एक्चुअल में हमने सैकड़ों को, मेरे अभी तक के एक्सपीरियंस में 300 से ज़्यादा क्लाइंट्स को हमने subsidy दिलाई है। गवर्नमेंट इंसेंटिव्स दिला रहे हैं क्योंकि एक साल का बेनिफिट नहीं रहता है। इंसेंटिव के फॉर्म में वो 10 साल तक, कोई स्टेट गवर्नमेंट 6 साल तक, 5 साल तक के Government Subsidy देती है, इंसेंटिव मिलता है जो हर साल क्लेम करना पड़ता है। हम आज भी दिला रहे हैं। मैं आपको अश्योर कर सकता हूं कि Government Subsidies इंसेंटिव्स मिलते हैं। इंडस्ट्रियल यूनिट्स अगर एलिजिबल हैं तो 101% उनको गवर्नमेंट इंसेंटिव Subsidies मिलती है। तीसरा सवाल दोस्तों, क्या MSME units को subsidy की जरूरत है? जी हाँ, MSME units को subsidy की जरूरत काफ़ी है। एक अगर नया इंडस्ट्रियल यूनिट शुरू होता है तो इनिशियल फेज में मार्केटिंग करना, प्रॉफिट अर्न करना काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड काम है, टाइम टेकिंग प्रोसेस है। जेस्टेशन पीरियड जो 2 से 3 साल का है उसमें आपको काफ़ी अच्छी हेल्प हो जाती है अगर गवर्नमेंट से कोई subsidy आपको कैश फॉर्म में मिल रही है तो। जो नॉर्मली Machinery का 5% 15% अलग अलग जगह पे जो स्कीम्स में जितना ज़्यादा बेनिफिट आप ले सकते हैं, इनिशियल पीरियड में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं कैश Subsidy. Subsidy अगर Direct टैक्स के फॉर्म में है, इंसेंटिव के फॉर्म में है, जिसमें आपको income tax नहीं लगने वाला है, तो आपकी लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाती है। Government Subsidy अगर Indirect Taxes के फॉर्म में है तो आपको आपका प्राइसिंग कॉम्पिटिटिव कर सकते हैं, मार्केट में आप दूसरों से कम रेट में माल बेच सकते हैं या फिर अच्छी प्रॉफिट मार्जिन अर्न करके आप मार्केट में टिक सकते हैं। Indirect Taxes से काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होता है और मैक्सिमम Subsidies गवर्नमेंट इंसेंटिव जो हैं वो Indirect Taxes के फॉर्म में आज चल रहे हैं। लास्ट इशू आता है Government Subsidy से आपकी प्रोसेस, आपके कंप्लायंसेस काफ़ी ज़्यादा रेगुलर रहते हैं, क्योंकि जो भी Subsidies हैं वो आपसे मैक्सिमम टाइप के कंप्लायंसेस करवा के लेते हैं, अदरवाइज आपको Government Subsidy एलिजिबल नहीं होते। दोस्तों चौथा सवाल आता है, Subsidy के लिए, गवर्नमेंट इंसेंटिव्स के लिए कब अप्लाई करना है और किसको अप्लाई करना है। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एप्लीकेशन का timing. To be very frank, 90% of the subsidies get rejected just on one ground, single ground is timing of application of subsidy. आपको कौन से डिपार्टमेंट के पास अप्लाई करना है, कब अप्लाई करना है, ये आपको यूनिट चालू करने के पहले अच्छे से समझ लेना है। एक यूनिट को 3 से 5 अलग अलग टाइप की गवर्नमेंट बेनिफिट Subsidies मिल सकती हैं, बशर्ते सबका अपना अपना टाइम पे एप्लीकेशन हुआ है। कुछ डिपार्टमेंट्स हैं जो Government Subsidy की एप्लीकेशन होने के बाद का investment कंसिडर करते हैं। सपोज आप एक यूनिट स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें 3 करोड़ का investment है, आपने एप्लीकेशन किया आपका investment होने के बाद, अब यहाँ से आपको कोई भी बेनिफिट मिलना नहीं है, क्योंकि आपको एप्लीकेशन करना था investment शुरू करने के पहले। Investment शुरू करने के बाद अगर आप एप्लीकेशन करते हैं तो उसके बाद का investment पीरियड कंसिडर होता है। इसके लिए आपको पिछले investment पे कोई भी Subsidy मिलना नहीं है। टेक्निकल इशू तब से और ज़्यादा बढ़ गया है जब से पूरा का पूरा प्रोसेस ऑनलाइन हो चुका है। जब तक मैनुअल एप्लीकेशंस थी तो आपको गलती सुधारने की जगह थी, बट अब ऑनलाइन एप्लीकेशंस में कहीं कोई स्कोप नहीं है। Timing of application, concern department of application बहुत ज़्यादा माइन्यूटली समझ के करना पड़ता है। कई कुछ जगह बैंक्स को अप्लाई करने का रहता है, पर आपको उनका फॉलोअप लेके बैंक से भी प्रॉपर टाइम पे एप्लीकेशन करवा कर लेना है। पांचवा और आखिरी सवाल दोस्तों, Subsidy की एप्लीकेशन रिजेक्ट क्यों होती है? रीजंस काफ़ी सारे हैं जिसमें मैंने जैसे पहले आपसे डिस्कस किया, टाइमिंग ऑफ एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा मायने रखती है। आप एप्लीकेशन कब कर रहे हैं, अगर आपका एप्लीकेशन प्रॉपर टाइम पे नहीं है तो वो एप्लीकेशन रिजेक्ट कर सकते हैं। CLCSS या नाबार्ड की अगर मैं बात करूं तो उनका पर्टिकुलर क्वार्टर, जिस क्वार्टर में फर्स्ट डिसबर्समेंट हुआ उसी क्वार्टर में उसका एप्लीकेशन जाना चाहिए। क्वार्टर सपोज आपका फर्स्ट डिसबर्समेंट हुआ है 15 जून को, तो आपको 30 जून के पहले उसका एप्लीकेशन करना है। अगर आपका एप्लीकेशन हुआ है फर्स्ट ऑफ जुलाई को, तो आपको थर्टी सितंबर तक का टाइम मिलता है एप्लीकेशन करने का। अगर आप उसके बाद एप्लीकेशन करते हैं तो आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट कर सकते हैं। टाइमिंग ऑफ एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा मायने रखता है।
सेकंड इशू रहता है फॉर्म्स जो आपने फिलअप किए या जो डाटा आपको सबमिट करना चाहिए था वो प्रॉपर नहीं है। अगर इम्प्रॉपर डाटा या filing filling of application form is not proper, application सिरे से खारिज कर सकते हैं। थर्ड इशू आता है जो अटैचमेंट या एप्लीकेशन के साथ में हमको पेपर्स अटैच करना है। बहुत सारे पेपर्स अटैच करना पड़ता है क्योंकि जब Government Subsidy देती है तो बहुत सारे कंप्लायंस आपसे एक्सपेक्टेड है। लैंड के डॉक्यूमेंट्स हैं वो पूरे चाहिए, कंस्ट्रक्शन जो हुआ है उसका मैप सैंक्शन हुआ हो जाना चाहिए, जो Machinery आपने ली है उसका टेक्निकल अप्रेजल और साथ में Machinery के बिल्स, रिक्वायरमेंट को जस्टिफाई करते हुए प्रोसेस एक्सप्लेन करना है आपको। ये सभी चीज़ें आपको उसके साथ में जोड़ना है, इंक्लूडिंग बैंक अकाउंट डिटेल्स, जिस बैंक से आपने लोन लिया है और कितना लोन लिया था, सैंक्शन लेटर, Term Loan अगर है तो वर्किंग कैपिटल लिमिट के केस में आपको बहुत ज़्यादा डिटेल्स देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। पर बगैर Term Loan के नॉर्मली कोई भी Subsidy आज की तारीख में गवर्नमेंट देती नहीं है। Next comes your follow up. कोई भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट रहो, एप्लीकेशंस उनके पास काफ़ी है, टाइम काफ़ी लिमिटेड रहता है, क्योंकि एंट्री और एग्जिट का टाइम अगर आपका प्रॉपर रहा भी, प्रॉपर टाइम पे आपने एप्लीकेशन कर भी दिया तो भी उनके पास काफ़ी ज़्यादा एप्लीकेशंस पाइल अप हैं। तो आइदर डायरेक्टली और थ्रू बैंकर आपको कंसर्न डिपार्टमेंट के कंसर्न ऑफिसर का फॉलोअप लेना बहुत ज़्यादा जरूरी है, सो that वो विजिट करें अगर विजिट रिक्वायर्ड है उनके रिक्वायरमेंट्स में तो, और उसको डिसबर्स करें फाइनल Subsidy. Subsidy भी दो टाइम में आती है, first half and second half, दो फॉर्म में डिसबर्स करते हैं, तो दोनों का टाइमिंग बहुत ज़्यादा मायने रखता है। दोनों के लिए आपको फॉलोअप लेना है अगर डायरेक्टली परमिटेड है वो डिपार्टमेंट में तो। जैसे नाबार्ड है, वहाँ पे एज एन इंडिविजुअल आप नहीं जा सकते, नाबार्ड में आपके बैंकर को ही बात करनी पड़ती है। So you have to take your follow up your banker so that he will take follow up from the concern department. समय सीमित है हमारे पास, एक video में सब कुछ कवर नहीं कर सकते हैं। अब आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में या व्हाट्सएप पे शेयर कीजिए, इसके बाद आपका क्या सवाल है और हम उसको कैसे आंसर कर सकते हैं। Subsidies की स्कीम्स बहुत सारी हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं, स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं, हर स्टेट में अलग-अलग स्कीम्स अप्लीकेबल हैं। लोकल बॉडीज भी कुछ Subsidies देती हैं, बट वो Subsidies कब, कहाँ, कैसे मिल सकती हैं, इससे रिलेटेड आपके जो भी सवाल हैं आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। आप अगर कहें तो अगला video प्रायोरिटी पे कौन सा बनाना है कमेंट बॉक्स में या व्हाट्सएप नंबर शेयर किया जा रहा है आपसे, उस पर भेज सकते हैं। Subsidy से रिलेटेड आपकी जो भी क्वेरीज हैं, मैं और मेरी पूरी टीम आपके लिए हमेशा अवेलेबल है, आप उस पर सवाल पूछ सकते हैं व्हाट्सएप नंबर पे। अंत में एक चीज आपसे जरूर कहना चाहूँगा, इंडस्ट्रियल यूनिट्स के लिए Subsidy रहती है, Subsidy के लिए इंडस्ट्रियल यूनिट्स चालू नहीं करना है। MSME units जो भी अगर आप चालू करना चाहते हैं उसका टेक्निकल और फाइनेंशियल फिजिबिलिटी पहले अच्छे से समझ लेना है, एनालाइज कर लेना है, प्रॉपर कंसल्टेंट्स की जहां आप हेल्प ले सकते हैं लीजिए। यूनिट जो भी शुरू करना है पहले वो स्टडी कीजिए, फिर उसके ऊपर कौन सी Subsidy मिलती है वो देखिए। Subsidy के लिए कोई भी यूनिट चालू नहीं करना है। धन्यवाद।